हेलो व्हाट्सअप गाइस क्या हाल है तुम लोगों का? तो मेरा नाम है फिनिक्स और तुम लोगों का स्वागत है Pokémon Red Version के गेम प्ले के पार्ट 19 में। तो अभी मैं करेंटली हूँ लेवेंडर टाउन में और मैं अभी जाने वाला हूँ लेवेंडर टाउन के घोस्ट टावर में, क्योंकि मुझे घोस्ट देखना है इसीलिए। लास्ट टाइम मैं आया था तो मेरे पास स्लिप स्कोप नहीं था, क्योंकि स्लिप स्कोप से ही तुम घोस्ट को देख सकते हो। तो इस बार मेरे पास है स्लिप स्कोप, लेकिन एक मिनट यार, मुझे कुछ चीज़ें रखना है पीसी में और सुपर रिपल को निकालना है, क्योंकि ऊपर बहुत सारे वाइल्ड पोकेमोन आएंगे, इसीलिए सुपर रिपल का तो बहुत ही ज़रूरत पड़ेगा। और इस गेम में ना तुम ज़्यादा आइटम लेके घूम नहीं सकते अपने बैकपैक में। इस गेम का ना स्टोरेज बहुत ही कम है। अगर फायर रेड होता तो तुम अल्टीमेट तो नहीं कह सकता मैं, लेकिन बहुत ज़्यादा चीज़ें लेके घूम सकते सकते हो। तो मैं निकाल लेता हूँ इधर से सुपर रिपेल सारे ही। घोस्ट टावर में सुपर रिपेल यूज़ करने के बाद जितने सुपर रिपेल मेरे पास बच जाएंगे उनमें से पाँच रख के मैं सारे को सेल कर दूंगा, क्योंकि मैंने गलती से सुपर रिपेल खरीद लिया था सुपर पोशन के जगह। जो आइटम अभी मैं यूज़ नहीं करने वाला तो उसको तो डिपॉजिट कर देता हूँ। तो जैसा कि एच एम टू मैं अब इसे दोबारा नहीं यूज़ करने वाला, तो उसे रख दिया। एंड टी एम फोर्टी एट, क्योंकि ये टी एम अटैक सीख ही नहीं सकता कोई भी पोकेमोन जो मेरे पास है अभी करंटली, तो टी एम थर्टीन को भी रख दिया। और क्या रखें, कुछ नहीं। अब निकलते हैं इधर से, मुझे जाना है घोस्ट टावर घोस्ट देखने के लिए। तो चलो टावर के अंदर चलते हैं। लास्ट टाइम मैं आया था तो गैरी से बैटल किया था इस टावर में मैंने। उसके बाद किसी ने मुझे बताया था कि अगर मुझे घोस्ट देखना है तो मुझे चाहिए स्लिप स्कोप, क्योंकि स्लिप स्कोप से ही तुम घोस्ट को आइडेंटिफाई कर सकते हो, ऐसा उसने बोला था। उसके बाद मैं इधर से निकल गया कि जब क्या बोलते हैं यार, स्लिप स्कोप मिल जाएगा तब मैं वापस आऊँगा घोस्ट देखने। तो अभी मेरे पास स्लिप स्कोप है तो मैं वापस आ चुका हूँ। तुम जो ये स्टोन देख रहे हो ना इस चैम्बर में, तो ये सारे ना मेमोरियल स्टोन है, किसी का ग्रेव नहीं है ये। इसके ऊपर पोकेमॉन्स का नेम लिखा है जो मर चुके हैं उनका। जिससे मैं बात कर रहा हूँ इसने ही मुझे बताया था कि स्लिप स्कोप से मैं घोस्ट को देख सकता हूँ। तो इधर इस चैम्बर में ना, इस रूम में मुझे बहुत सारे वाइल्ड पोकेमॉन मिलेंगे, इसीलिए मैं अभी यूज़ करने वाला हूँ रिपेल, क्योंकि तुम्हें पता है रिपेल यूज़ करने से क्या होता है, वाइल्ड पोकेमॉन तुम्हारे पास नहीं आते। उधर एक पोकेबॉल है, देखते हैं उस पोकेबॉल में मुझे क्या आइटम मिलेगा। तो अभी इससे मुझे बैटल करना पड़ेगा फर्स्ट। तो इसके पास है गैसली 23 लेवल का, एम्बर यूज़ करो Charizard, एंड दो एम्बर से गैसली को हरा दिया। आह I am saved. तो ये इसको भूत ने पकड़ लिया था, ये प्रोसेस थी, प्रोसेस ही तो बोलते हैं ना। तो इधर मुझे आइटम में मिला पोकेबॉल के अंदर इसके रोप, मैंने उम क्यों बोला पता नहीं।
बी गॉन ईविल स्पिरिट अरे ब्रो मैं कहाँ से ईविल स्पिरिट दिख रहा हूँ? ये भी प्रोसेस है। तो इसके पास है गैसली गैसली को मैंने फेंटेड कर दिया। ओह पोकेमोन बैटल करने के बाद तुम्हें पैसा बहुत मिलता है। My friends are possessed too इसके दोस्तों भी, इसके दोस्त भी प्रोसेस है। भूत ने पकड़ के रखा है इनको। ओके तो इधर मैं देख लेता हूँ, इधर कुछ मिस ना कर दूँ मैं कोई पोकी बॉल वोकी बॉल। पोकी बॉल तो नहीं है, इधर एक आ, क्या बोलते हैं चैनलर है तो इसे भी हरा देता हूँ। इसके पास है ट्वेंटी फोर लेवल का गैसली उसके पास था ट्वेंटी थ्री लेवल का हूँ। What I am doing इनको नहीं पता ये लोग क्या कर रहे हैं इधर क्योंकि घोस्ट ने इनको पकड़ के रखा है इसीलिए। तो अपना Charizard तो पैरालाइज हो चुका है। अबे पैरालाइज हील किधर है? अरे रहने तो यार क्या फ़र्क पड़ता है वैसे ही हरा सकता है अपना Charizard दूसरे घोस्ट टाइप पोकेमॉन्स को। तो इधर रिपल का इफ़ेक्ट तो ख़त्म हो चुका है तो अब मुझे सुपर रिपल यूज़ करना चाहिए। तो सुपर रिपल यूज़ करते हैं, आगे बढ़ते हैं। इधर बहुत सारे ट्रेनर हैं बीकर्स विथ मी क्रू ये कौन से साउंड निकाल रहे हैं यार ब्रो पता नहीं, इसके पास है गैसली ट्वेंटी थ्री लेवल का तो इसके गैसली को हराने के लिए ज़्यादा मेहनत ना करना पड़े। एक बार में ही हटा, हरा दिया अपने Charizard ने, लेकिन इस, ये इसका कन्फ्यूज़न रे ने Charizard को पागल कर दिया और Charizard खुद को ही हिट कर रहा है ब्रो कंफ्यूज अबे मैंने ये, अबे ये ध्यान क्यों नहीं दिया? मैंने पैरालाइज हील को यूज़ करना चाहिए था और Charizard को मैंने बेकार में फेंटेड करा दिया। कोई बात नहीं। We can crack the identity of ghost इस पोकेबॉल में तो मुझे कुछ तो मिला, लेकिन मैं बहुत ही फास्ट करके रखा था फास्ट फॉरवर्ड इसीलिए मुझे दिखाई नहीं दिया मैंने क्या पिक किया। तो पिजियोटो यूज़ कर फ्लाई अटैक हाँ who what अबे ये सारे पागल हो चुके हैं। सबको मतलब पकड़ के रखा है घोस्ट ने। उस घोस्ट को मुझे हराना है, उसके बाद ये टावर फ्री होगा। इधर एक और पोकेबॉल है, देखते हैं इधर क्या मिलेगा हमें। अवेकनिंग मिला एक मुझे। नाइस और इधर एक और पोकेबॉल है। इधर एच पी अप मिला तो एच पी अप यूज़ कर लेते हैं एक पोकेमोन के ऊपर। तो कौन सा पोकेमोन के ऊपर मैं एच पी अप यूज़ करूँ? गेस करो तुम। गेस नहीं कर पाए? मैं पिजियोटो के ऊपर यूज़ कर दिया क्योंकि क्यों नहीं, वो भी तो मेरा पोकेमोन है ना। तो इससे बैटल करते हैं। घोस्ट नो को अबे ये क्या बक रहे हैं? और ये इन सारे चैनलर के पास एक ही टाइप के पोकेमोन है, एक ही पोकेमोन है, गैसली। अभी इधर अपना पिजियोटो विंग अटैक सीखने का कोशिश कर रहा है तो मुझे एक अटैक को डिलीट करना पड़ेगा। तो कौन सा अटैक मैं डिलीट करूँ? मैंने अभी तक रेजर विंड नहीं यूज़ किया और मुझे पता भी नहीं है रेजर विंड का डैमेज कितना देगा और कौन सा मतलब क्या अटैक है। तो मैंने क्विक अटैक को हटा दिया। अभी डिलीट करते हैं। वेयर is the ghost मुझे क्या पता, तुम लोग हो ना Chandler I must have been dreaming हाँ तुम सपने देख रहे हो कि तुम एक सुपर सेन में ट्रांसफॉर्म हो चुके हो। अबे क्या बक रहा हूँ मैं। तो नीचे वाले रूम में चलते हैं। इधर भी बहुत सारे क्या बोलते हैं चैनलर है, लेकिन ये डॉट डॉट क्या था सर्कल टाइप। ओके तो इससे भी बैटल करके इसको भी वेक अप टू रियलिटी में लाते हैं। तो गैसली है इसके पास 22 लेवल का और गैसली ने यूज़ किया कन्फ्यूज़न रे और पिजियोटो खुद को ही अटैक कर रहा है क्योंकि कन्फ्यूज़न रे से वो कंफ्यूज हो चुका है कि कौन चैनल है मतलब गैसली है और कौन Pidgeotto. I was possessed, yes तुम सारे पोजेस्ड हो और मैंने तुम लोगों का ठीका लेके रखा है बचाने का। गिव मी your soul. अबे ये मेरे सोल चाहती है, इसको सोल देते हैं लेकिन अटैक के फॉर्म में। तो इसको मैं सोल देने वाला हूँ अपने पिचियोटो का। पिचियोटो अपना सोल दे रेजर विंड यूज़ करके। ये रेजर विंड अटैक तो एकदम बेकार अटैक है, मैंने इसको रिप्लेस क्यों नहीं किया विंग अटैक से, कम से कम तो डैमेज तो देता विंग अटैक। अभी पिजियोटो को हॉन्टेड ने क्या बोल कंफ्यूज कर दिया है और ये खुद को पहचान नहीं पा रहा है कि हॉन्टर कौन है और वो कौन है, और ये फेंटेड हो गया। तो पिकाचू यूज थंडरबोल्ट और इसको अपनी हॉन्टर को उसकी नानी याद दिला दे। ब्रो तुम मुझे एक बात बताओ कि ये नानी याद दिला दे बोलते क्यों है, मुझे नहीं पता, बस मेरे दिमाग में क्लिक हो गया और मैंने बोल दिया इसको। ये क्या है, इस जोन के अंदर आने से मेरे पोकेमोन फुल्ली हील हो जाएंगे। इधर एक ऑरा टाइप है, ओके you rest here. अच्छा तो इधर मैं अपने पोकेमोन्स को हील कर सकता हूँ और मैंने हील कर दिया। ये जॉम्बी क्यों बोली ब्रो, पता नहीं कुछ भी बक रही है ये। तो गैस लीक के ऊपर मैंने यूज़ किया एम्बर और उसको बर्न कर दिया। अब बर्न से वो फेंटेड हो गया। हालांकि ये बात अलग है कि अपना Charizard को पैरालाइज कर दिया था इसने और आ, क्या बोलते हैं कंफ्यूज भी कर दिया था। इधर मुझे एक नगेट मिला, फाइव थाउजेंड पोकी डॉलर मिल गया मुझे नगेट से। आह, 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 अब मैं ये साउंड निकालने में बहुत ही बेकार हूँ। तो हॉन्टर के ऊपर मैंने लास्ट एक एम्बर अटैक यूज़ किया और हॉन्टर को मैंने फेंडेड कर दिया, फेंडेड कर दिया, फेंडेड की बोला। I feel too evil spirit despite my training. आ, इसको इविल स्पिरिट ने पकड़ लिया था। अभी मैं घोस्ट बस्टर बन चुका हूँ और इस टावर के जितने भी घोस्ट हैं उनको मैं पेलने वाला हूँ। बस मुझे एक बार घोस्ट मिल जाए फिर मैं इससे बताता हूँ कि ब्रो स्टॉप this. इधर एक और चैनलर है तो इसको भी मैंने हरा दिया, इसके गैसली को, जो कि अच्छा डैमेज दे रहा था अपने Charizard को, लेकिन बाद में तो ये हारा ही गया। व्हाट्स गोइंग ऑन here, इनको पता ही नहीं इनके साथ क्या हो रहा है। ये प्रोसेस है, भूत ने पकड़ के रखा है इनको। ओके ये कौन सी Language में बात कर रहे हैं, ये शायद पोकेमोन बन चुके हैं, इसीलिए और बात कर रहे हैं। अबे ये बहुत ही क्रिंज था, मैंने ये क्यों किया ब्रो, नेवर रिग्रेट। ओके तो इधर फाइनली रिपेल का इफेक्ट ख़त्म हो गया और मुझे इधर एक फ्री का रेयर कैंडी मिला। फ्री का क्या बोले यार, रेयर कैंडी तुम्हें खरीद नहीं सकते, तुम्हें ऐसे ही पड़ा मिलेगा रेयर कैंडी। तो रेयर कैंडी मैं यूज़ करने वाला हूँ अपने पिजियोटो के ऊपर, नहीं Charizard के ऊपर, because I don't know, I love Charizard, that's why. Okay तो उधर एक और भी क्या बोलते हैं पोकेबॉल है, तो उधर चलते हैं, पोकेबॉल लेते हैं। मैं सोच रहा हूँ कि इतना गैसली आ ही रहा है इधर, तो एक पकड़ लेता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मैं हॉन्ट गैसली को अपनी टीम में रखूँ क्या, गैसली या हॉन्टर को रख देते हैं, हॉन्टर को रखूँगा अपनी टीम में, इसको इवॉल्व करूँगा। वैसे मैं गैंगर में इवॉल्व नहीं कर सकता क्योंकि गैंगर में इवॉल्व करने के लिए तुम्हें ट्रेड करना पड़ेगा, और मुझे मैंने ट्राई किया था एक बार कि ट्रेड करने का, लेकिन इस गेम में पता नहीं ट्रेड हो क्यों नहीं रहा। फायर रेड में मैंने बहुत ट्रेड किया है। तो हॉन्टर को रखूँगा। गिव मी your blood, अबे ये मेरा खून चाहती है। इसे खून के जगह ना कुछ और देते हैं, तो खून के जगह मैं दूंगा इसे एम्बर, और, और भी तीन पोकेमोन बचा है इसके पास, और तीनों ही गैसली है, नहीं हाँ तीनों ही गैसली है। तो सारे गैसली को तो मैंने हरा दिया, और इसे ब्लड के जगह मैंने एम्बर अटैक दिया। हम्म I feel anaemic, अबे रहने दो। ओके तो इधर मुझे मिला एक एक्स एक्यूरेसी। एक्स एक्यूरेसी से तुम सिंगल टाइम ही यूज़ कर सकते हो एक्स एक्यूरेसी को। ओके तो मुझे इधर एक वाइल्ड पोकेमोन हॉन्टर मिला है, और वैसे मुझे गैसली को इवॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा अब, क्योंकि इधर मैंने मुझे एक हॉन्टर मिल गया है तो, और अब गैसली को इवॉल्व करने का कोई फ़ायदा नहीं है, सीधा अपने टीम का नया मेंबर होगा हॉन्टर। तो इसके लिए मुझे यूज़ करना पड़ेगा ग्रेट बॉल। तो किधर है ग्रेट बॉल ब्रो, मुझे पकड़ना है हॉन्टर को। एक गया, दो, दो बॉल खा लिया इसने, थोड़ा सा एचपी बचाया अपने Charizard का, और हॉन्टर को हमने कैच कर लिया, और ये हमारे टीम का नया मेंबर है हॉन्टर। अगर तुम्हें बैकग्राउंड में नॉइज़ वॉइस सुनाई दे रहा होगा तो उसे इग्नोर करना प्लीज़। तो अभी तुम देख सकते हो Charizard का एचपी बहुत कम है, इसीलिए मैंने पिचियोटो को फर्स्ट में रख दिया। अब आगे बढ़ते हैं, कहाँ मिलेगा मुझे घोस्ट? अभी तक मुझे घोस्ट ही नहीं मिला ब्रो। बिगॉन इंट्रूडर्स। ओके मुझे लगता है मुझे घोस्ट मिल चुका है, और यस हमने फाइनली घोस्ट देख लिया है। अब इसे आइडेंटिफाई करते हैं ये किसका घोस्ट है। तो ये है मारवॉक का घोस्ट। ये वही मारवॉक है जिस जिसको टीम रॉकेट ने मारा था।
ब्रो बहुत ही सैड है ये लेवेंडर टाउन ना, बहुत ही डार्क है। लेवेंडर क्यों बोल रहा हूँ, लेवेंडर टाउन कहते हैं या लेवेंडर टाउन, मुझे नहीं पता ब्रो, शायद प्रोनाउंस मैं गलत कर रहा हूँ, पता नहीं, तुम बोलो यार। लेवेंडर टाउन या अबे कंफ्यूज हो गया मैं। तो इस मारवक को हराते हैं, इसको बाद में देख-, देखते हैं। पिजियोटो यूज इट फ्लाई, और एक फाइनल फ्लाई अटैक से पिजियोटो मारवक को डिफीट कर, और एक फाइनल फ्लाई अटैक से मारवक को हमने डिफीट कर दिया। और पिजियोटो को बहुत सारा एक्सपीरियंस मिला। The ghost was the restless soul of Cubone mother. The mother soul was calmed, it departed to afterlife. तो फाइनली आफ्टर लाइफ में चला गया मारवक का soul. Rest in peace. Team Rocket, what do you want, why are you here? मेरा बात छोड़ ब्रो, तुम लोग इधर क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, कोई नया कांड कर रहे हो इधर? तो इसके पास है जूबैट, जूबैट के ऊपर फ्लाई अटैक यूज़ किया, लेकिन थोड़ा सा एचपी बच गया। फ्लाई नहीं, वो, अ, क्या था यार, विंग अटैक था शायद, मैंने इतना ध्यान नहीं दिया, नहीं फ्लाई अटैक ही था। तो अब विंग अटैक यूज़ कर, ओके विंग अटैक भी अच्छा डैमेज दे रहा है, बस थोड़ा सा एचपी बच गया था, आ, क्या बोलते हैं जूबैट का। अब ये गोल बैट यूज़ कर रहा है और गोल बैट ना डैमेज दे रहा है अपने पिजियोटो को, और पिजियोटो को कंफ्यूज भी कर दिया था इसने एक बार। तो अभी देख सकते हो पिजियोटो का एचपी बहुत ही कम है। तो अब पिकाचू यूज थंडर वेब और इसे पैरालाइज करके मार। अब थंडर बोल्ट यूज़ कर, और गोल बैट को तो मैंने हरा दिया। I give up, I am not going to forget this. हाँ मत भूल, खाते में लिख लेना this old guy. अब मुझे टेक्स्ट पढ़ने का मौका नहीं मिला क्योंकि मैंने फास्ट बटन, कोई फास्ट फॉरवर्ड बटन ऑन करके रखा था और मैंने ध्यान नहीं दिया। कोई बात नहीं। तो इसके क्या था यार, कॉफिंग को हरा दिया और अपना पिकाचू ना थर्टी लेवल का हो गया है। थर्टी लेवल का ही तो था शायद ये। Pokemon are only good for making money, stay out of our business. अबे तुम लोग मेरे बिजनेस में आ रहे हो और तुम पोकेमोन को बेचना इलीगल है, ये बिजनेस तुम इलीगल कर रहे हो इसीलिए। और अभी मैंने Charizard के ऊपर हाइपर पोशन यूज़ किया या सुपर पोशन, मैंने ध्यान नहीं दिया, बस पोशन लिखा था, बस यूज़ कर दिया उसको। हाइपर पोशन यूज़ किया। You are not saving anyone kid, ऐसा तुझे लगता है, लेकिन तुम लोग कुछ नहीं कर सकते, रोक नहीं सकते मुझे। तुम्हारे रैट कैट को तो मैंने कट अटैक से ऐसे ही हरा दिया यार, चार कट अटैक लगा और तुम ढेर। You are not getting way with this. अबे जो करना है वो कर लेना, तेरे बॉस ने कुछ नहीं कर पाया, तू क्या करेगा। ये कौन है ब्रो? अबे ये वाइल्ड पोकेमोन का ना कुछ अलग ही नशा है।
Hey, you come to save me. Thank you, but I come here of my own free will. I come to calm the soul of Cubone mother. I think Marowak spirit has gone to the afterlife. I must thank you for your kind concern. Follow me to my home, Pokemon house at the foot of this tower. तो ये मिस्टर फूजी है और ये ऑर्फन पोकेमोन का ध्यान रखते हैं और ये गए थे मारवाक का। रुको, Phoenix, your Pokedex quest may be fail without love for your Pokemon. I think this way help you. Okay, Poke fueled fueled. Upon hearing Poke fueled, sleeping Pokemon will sparing wake. It work work on all sleeping Pokemon. अच्छा, तो ये अब मैं यूज़ कर सकता हूँ। मैं तुम्हें बताता हूँ, ये जो फ्यूल दिया है मुझे मिस्टर फूजी ने, इससे मैं ए, क्या बोलते हैं यार, नाम भूल गया मैं, स्नोलैक्स को जगा सकता हूँ और उसे कैच भी कर सकता हूँ। तो नेक्स्ट सिटी जाने के लिए ये हमें चाहिए था और मिस्टर फूजी ने दे दिया मुझे। नाइस। तो मैंने अभी इधर इधर हील कर लिया है। अभी मैं गेम को सेव करने वाला हूँ। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम साइकिलिंग रोड से जाएंगे किधर यार, नया एक कोई सिटी जाएंगे, नेक्स्ट सिटी। अभी मैं डिपॉजिट कर देता हूँ गैसली को, क्योंकि गैसली को तो मैं यूज़ नहीं करने वाला। अपना फोर्थ पोकेमोन तो हॉन्टर है। ओके, तो अभी मैं सेव कर देता हूँ गेम को। वैसे हॉन्टर को कौन सा कौन सा अटैक आता है देख लेता हूँ एक बार। ओके, इसका नंबर है 93, लीक कंफ्यूजन रे, नाइट शेड। मुझे इन अटैक के बारे में कुछ नहीं पता, कौन कितना डैमेज देता है, कितना इफेक्ट करेगा किसके ऊपर ज़्यादा, मुझे कुछ नहीं पता। तो देखते हैं नेक्स्ट सिटी को कहाँ जाता हूँ मैं। तो अगर तुम्हें ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को करो सब्सक्राइब और वीडियो को करो लाइक। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मैं सेव कर देता हूँ गेम को और।